हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं झारखंड की आज की 25 मुख्य बड़ी खबरों को।
झारखंड के कई हिस्सों में अगले दो दिनों तक भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी, रहे सावधान। मानसून की स्थिति को बेहद अनुकूल बताते हुए मौसम केंद्र ने आज मंगलवार को पश्चिमी सिंहभूम, गुमला और सिमडेगा में भारी से भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां, खूंटी और रांची जिले के कुछ हिस्सों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है। झारखंड में सोमवार शाम हुई बारिश के बाद रांची का मौसम बदल गया है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि आने वाले दो दिनों तक राज्य भर में अच्छी बारिश होगी। झारखंड के दक्षिणी और मध्य भाग वाले जिलों में कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। रविवार को नॉर्थ बंगाल की खाड़ी और गंगेटिक वेस्ट बंगाल के ऊपर बना साइक्लोनिक सर्कुलेशन अब लो प्रेशर एरिया में बदलकर उत्तर भारत पश्चिमी दिशा में बढ़ रहा है। इसका असर नॉर्थ ओडिशा, गंगेटिक वेस्ट बंगाल और झारखंड के ऊपर पड़ेगा। इसके प्रभाव से ही अगले दो से तीन दिनों तक राज्य में अच्छी बारिश होने की संभावना है। तो अगले दो दिनों तक झारखंड के ज्यादातर जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। तो इस दौरान आप सावधान रहें, सतर्क रहें और सुरक्षित रहें। स्कूलों में अब शिक्षकों के नाम के साथ लगेगी उनकी तस्वीर भी। झारखंड के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के नाम के साथ उनकी तस्वीर लगेगी। स्कूल के नोटिस बोर्ड में उनके विषय भी अंकित करने होंगे ताकि स्कूली बच्चों के साथ-साथ उनके अभिभावक भी शिक्षकों के बारे में जान सके। केंद्रीय शिक्षा सचिव संजय कुमार ने स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग को यह निर्देश दिया है। संजय कुमार सोमवार को झारखंड मंत्रालय रांची में स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की समीक्षा कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि शिक्षक के बिना स्कूल की परिकल्पना नहीं की जा सकती है। शिक्षक ही स्कूल की शिक्षा व्यवस्था बदल सकते हैं, इसलिए शिक्षकों के खाली पदों को जल्द से जल्द भरा जाए। नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो। प्रधानाध्यापकों के पद राज्य के स्कूलों में रिक्त पड़े हैं, उनकी भी नियुक्ति सुनिश्चित की जाए। झारखंड के स्पीकर रविंद्रनाथ महतो बोले, ऐतिहासिक होगा विधानसभा का मानसून सत्र। झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने कहा है कि इस बार का मानसून सत्र ऐतिहासिक होगा। सोमवार को प्रेस को संबोधित करते हुए श्री महतो ने कहा है कि विधानसभा के मानसून सत्र की तैयारी पूरी हो चुकी है। उन्होंने बताया कि मानसून सत्र की शुरुआत 28 जुलाई से हो रही है। सत्र 4 अगस्त तक चलेगा। स्पीकर ने उम्मीद जताई है कि पक्ष और विपक्ष के सभी विधायकों से सदन को चलाने में उन्हें अपेक्षित सहयोग मिलेगा। दिनेश गोप का सहयोगी नीलांबर गोप खूंटी किरानिया से गिरफ्तार, असलहे भी बरामद। नक्सली संगठन पीएलएफआई के सुप्रीमो रहे दिनेश गोप का खासा सहयोगी नीलांबर गोप को पुलिस ने खूंटी किरनिया थाना क्षेत्र से गिरफ्तार किया है। पुलिस ने नीलांबर के पास से एक देसी कट्टा, 315 बोर की दो गोली, पाँच दशमलव छप्पन एम एम की छत्तीस गोली, नगद एक लाख रुपए, हथियार बनाने में प्रयोग किया जाने वाला लेथ मशीन तथा पीएलएफआई का पर्चा और चंदा रसीद बरामद की गई है। तोरपा एसडीपीओ ओम प्रकाश तिवारी ने सोमवार को पत्रकारों से बात करते हुए बताया कि दिनेश गोप का सहयोगी नीलांबर गोप के भ्रमणशील होने की सूचना मिली थी। सूचना के आधार पर एक टीम का गठन कर गिरफ्तार किया गया। नीलांबर की निशानदेही पर पुलिस ने भारी मात्रा में गोली, हथियार और हथियार बनाने में प्रयोग किया जाने वाला लेथ मशीन को बरामद किया है। पश्चिमी सिंहभूम में आईडी धमाका, एएसआई घायल। सर्च अभियान में नक्सलियों के बेहद करीब है सुरक्षा बल, रास्ते में बिछे हैं आईडी बम, अभियान तेज। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम जिले के गोइलकेरा इलाके में एक बार फिर केंद्रीय रिजर्व पुलिस फोर्स सीआरपीएफ के जवान आए हैं। इस बार गोइलकेरा थाना क्षेत्र के कुईड़ा जंगल के पास घटना घटी है। कई बड़े इनामी नक्सली इस इलाके में बिछे हैं। यही वजह है कि नक्सलियों ने जंगल के कई रास्तों में आईडी बम बिछाए हैं। धमाका सोमवार सुबह करीब साढ़े छह बजे हुआ है। सीआरपीएफ के एक एएसआई देवेंद्र कुमार आईडी की चपेट में आए हैं। इस धमाके में घायल एएसआई को एयरलिफ्ट कर बेहतर इलाज के लिए रांची रेफर किया गया है। उन्हें मेडिका अस्पताल में भर्ती कराया गया है। घटना के संबंध में जानकारी दी जा रही है कि सोमवार को सुरक्षा बल के जवान नक्सलियों के खिलाफ जारी सर्च अभियान चला रहे थे। गोइलकेरा थाना क्षेत्र के कुईड़ा जंगल के पास अभियान चलाने के दौरान आईडी का स्प्लिंटर से एएसआई चोटिल हो गए हैं। उनकी बाईं कान के पीछे चोट लगी है। वह खतरे से बाहर बताए जा रहे हैं। सीएम हेमंत सोरेन से कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने की मुलाकात। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से सोमवार को कांके रोड रांची स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने मुलाकात की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री को उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा के बाद आम जनों के साथ अभियान के उद्देश्यों से अवगत कराया। साथ ही राज्य में चल रहे विकासात्मक कार्यों से संबंधित मुद्दों पर चर्चा की। पतरातू में अमन साहू के गुर्गे के साथ मुठभेड़ में एटीएस, डीएसपी और दारोगा घायल। रामगढ़ में अमन साहू गिरोह के खिलाफ कार्रवाई करने गई एटीएस की टीम के साथ पतरातू इलाके में मुठभेड़ हुई। इस मुठभेड़ में एटीएस के डीएसपी नीरज कुमार और एक दारोगा घायल हो गया। बताया गया है कि डीएसपी के पेट में गोली लगी है, वहीं दारोगा के पैर में गोली लगी है। गुमला के घाघरा में तेज रफ्तार बाइक ने बच्चे को रौंदा, हुई मौत। घाघरा थाना क्षेत्र के गम्हरिया गांव के समीप सोमवार की शाम को तेज रफ्तार बाइक सवार ने हापामोनी निवासी योगेंद्र उरांव के छह वर्षीय पुत्र प्रिंस उरांव को धक्का मारते हुए घटनास्थल से फरार हो गया। परिजनों ने गंभीर स्थिति में सदर अस्पताल गुमला में भर्ती कराया, जहां जांच के उपरांत डॉक्टर ने बच्चे को मृत घोषित कर दिया। घटना की जानकारी देते हुए मृतक के पिता जोगेंद्र उरांव ने बताया कि घर से कुछ दूरी पर बच्चा कुछ सामान खरीदने गया था। तेज रफ्तार बाइक सवार ने इसी दौरान धक्का मार दिया। शिवगंगा इलाके से रंगदारी वसूली में आशीष गैंग के चार सदस्य गिरफ्तार। श्रावणी मेले में शिवगंगा इलाके के अस्थायी दुकानदारों व ई रिक्शा वालों से रंगदारी वसूली में एसडीपीओ पवन कुमार के नेतृत्व में गठित टीम ने छापेमारी कर आशीष मिश्रा गिरोह के चार सदस्यों को गिरफ्तार किया। इन लोगों के पास से छापेमारी टीम ने दो देसी पिस्टल सहित नाइन एमएम की ग्यारह गोली, सात दशमलव पैंसठ एमएम की नौ गोली, दो मैगजीन, दो चाकू, दो मोबाइल व रंगदारी से वसूले गए नगद छब्बीस हजार नौ सौ अस्सी रुपये बरामद किए गए।
कोडरमा शहर को अतिक्रमण मुक्त करने को लेकर चला बुलडोजर, प्रशासन की कार्रवाई से हड़कंप। कोडरमा शहर को अतिक्रमण मुक्त करने को लेकर सोमवार को अतिक्रमण मुक्त अभियान का दूसरा चरण अनुमंडल पदाधिकारी संदीप कुमार मीना के नेतृत्व में चला गया। दोपहर 12 बजे से शाम 6 बजे तक कोडरमा स्टेशन के मुख्य द्वार स्टेशन रोड से लेकर जो है पूर्णिमा टॉकीज और हरियाणा हैंडलूम से लेकर विश्वनाथ मोदी चौक तक व्यापक रूप से अभियान चला। 28 जुलाई को आईएएस छविरंजन की जमानत पर सुनवाई, न्यायाधीश के अवकाश पर रहने से नहीं हो सकी सुनवाई, अभी करना होगा और इंतजार। आर्मी लैंड स्कैम मामले में गिरफ्तार रांची के पूर्व उपायुक्त आईएएस की जमानत याचिका पर अभी सुनवाई के लिए 10 दिनों का इंतजार और करना होगा। इससे पहले 10 जुलाई को सुनवाई हुई थी। इस सुनवाई में ईडी ने जवाब दाखिल करने के लिए समय मांगा था। कोर्ट ने 17 जुलाई को सुनवाई की तारीख रखी थी। सोमवार को न्यायाधीश के अवकाश में रहने की वजह से सुनवाई नहीं हो सकी है। छविरंजन ने ईडी की विशेष अदालत में जमानत के लिए याचिका दायर कर रखी है। अब अगली सुनवाई 28 जुलाई को होगी। झारखंड गरीब राज्य नहीं, यहाँ के आदिवासी गरीब रह गए। मंत्री चंपई सोरेन ने आदिवासी भाषा के शिक्षकों के बहाली का दिलाया भरोसा। सरायकेला जिले के आदित्यपुर के स्थित इमली चौक के पास नवनिर्मित आदिवासी कला एवं संस्कृति भवन और आदिवासी कल्याण समिति भवन का उद्घाटन आदिवासी कल्याण सह परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने फीता काटकर किया। मंत्री ने कहा कि झारखंड गरीब राज्य नहीं है, यहाँ के आदिवासी मूलवासी गरीब रह गए। मंत्री चंपई सोरेन ने कहा कि सामाजिक और आर्थिक उत्थान के लिए हमारी सरकार निरंतर प्रयास कर रही है। सरकार यहाँ की भाषा और संस्कृति की रक्षा के लिए तत्पर है। अब झारखंड के स्कूलों में लोकल भाषा के शिक्षकों की बहाली होगी, इससे यहाँ के बच्चे अपनी भाषा की पढ़ाई कर सकेंगे। मंत्री ने कहा कि शहीद पूर्वजों की स्मृति में यहाँ एक पार्क का भी निर्माण कराया जाएगा। एटीएस मामला, सांसद निशिकांत दुबे को सुप्रीम कोर्ट की नोटिस। झारखंड सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की याचिका। झारखंड के देवघर एयरपोर्ट से जुड़े एटीएस क्लियरेंस के मामले पर सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। झारखंड सरकार की याचिका पर जस्टिस अभय एस ओका और जस्टिस संजय करोल की बेंच ने सुनवाई की। झारखंड हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती देते हुए राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। निशिकांत दुबे के जो ऊपर आरोप है कि उन्होंने सितंबर 2022 में देवघर हवाई अड्डे पर सुरक्षा नियमों का उल्लंघन किया था। मामले पर सुनवाई के बाद कोर्ट ने गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे को नोटिस जारी किया है। ईडी ऑफिस नहीं पहुंचे कारोबारी विष्णु अग्रवाल, खराब स्वास्थ्य का दिया हवाला। जमीन घोटाले में कारोबारी विष्णु अग्रवाल को ईडी ने समन भेजकर सोमवार को पूछताछ के लिए बुलाया था। विष्णु अग्रवाल ने खुद को बीमार बताते हुए ईडी से तीन हफ्ते का वक्त ईडी से मांगा है। बता दें कि चेशायर होम रोड और पुगड़ू में जमीन डील से संदिग्ध भूमिका पाए जाने के बाद पूर्व में भी उन्हें समन हो चुका है। जो है पुगड़ू जमीन डील मामले में ईडी ने विष्णु अग्रवाल के अलावा सत्रह अन्य लोगों को भी समन भेजा है। सभी की 19 जुलाई से पूछताछ होनी है।
हर हर महादेव व बोल बम के जयकारे से गुंजायमान रही भोलेनाथ की नगरी। विश्व प्रसिद्ध राज्य के श्रावणी मेला महोत्सव 2023 की दूसरी सोमवारी पर बाबा फौजदारी नाथ के दरबार में श्रद्धालुओं की जबरदस्त भीड़ जुटी। सावन माह की अमावस्या को हरियाली अमावस्या के नाम से जाना जाता है। मंदिर प्रांगण में मानो शिवलोक उतर आया हो। हर हर महादेव व बोल बम के जयकारे से गुंजायमान रही भोलेनाथ की नगरी। दो बजे रात मंदिर का पट खुला। सरकारी पूजा के बाद अर्घा में जल डालने का सिलसिला शुरू हुआ, जो देर शाम तक चलता रहा। मंदिर प्रांगण, शिवगंगा घाट व मेला परिसर कांवरियों से पटा रहा। मंदिर प्रबंधन के अनुसार दूसरी सोमवारी को पंचानवे हजार कांवरियों ने बाबा फौजदारी नाथ के अर्घा में जल डालकर मंगल कामना की। सिमडेगा के जलडेगा में दो सगे भाइयों की हत्या, जांच में जुटी पुलिस। सिमडेगा जिला अंतर्गत जलडेगा थाना इलाके के मुंडू टोली गांव में सोमवार को एक व्यक्ति ने दो सगे भाइयों की हत्या कर दी। जानकारी के अनुसार गांव के दो सगे भाई 45 वर्षीय पीटर जोजो और सैंतालीस वर्षीय आसिफ जोजो पिता सबन जोजो को नवीन भेंगरा पिता कल्याण भेंगरा ने जलावन की लकड़ी से मारकर मौत के घाट उतार दिया। ग्रामीणों ने बताया कि पिछले दिनों पीटर जोजो एवं आसिफ जोजो की मां को नवीन भेंगरा ने जो है मारकर घायल कर दिया था। उसके बाद उसे सदर अस्पताल में उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए रांची रिम्स भेज दिया गया था, जो अभी इलाजरत है। इसी बात से गुस्साई आसिफ और पीटर दोनों भाई नवीन भेंगरा के घर सोमवार को गए थे। घर के अंदर दोनों पक्षों के बीच कहासुनी हुई। इसी क्रम में जलावन की लकड़ी से घर के अंदर ही दोनों भाइयों को मारकर मौत की घाट उतार दिया। CM hemant soren ने हीरो एशियन हॉकी चैंपियनशिप 2023 की प्रतिष्ठित ट्रॉफी का किया अनावरण। कही ये बात मुख्यमंत्री hemant soren ने 3 अगस्त से शुरू होने वाले Hero Asian hockey championship trophy Chennai 2023 की प्रतिष्ठित जो है ट्रॉफी का सोमवार को अनावरण किया। इस अवसर पर उन्होंने pass the ball trophy tour अभियान को लॉन्च करते हुए भारतीय हॉकी टीम को शुभकामनाएं दी। मुख्यमंत्री ने आशा व्यक्त की है कि इस चैंपियनशिप में भारतीय हॉकी टीम बेहतर और शानदार खेल का प्रदर्शन करेगी। सावन की दूसरी सोमवारी पर 101 दियों के साथ घंटियों से पहाड़ी बाबा की भव्य महाआरती, झूमे श्रद्धालु। सावन की दूसरी सोमवारी पर रांची के सुप्रसिद्ध पहाड़ी मंदिर के मुख्य द्वार पर रांची शहर के तमाम धार्मिक और सामाजिक संगठनों के द्वारा पहाड़ी बाबा की 101 दियों के साथ साथ घंटियों से भव्य महाआरती की गई। सोमवार की महाआरती के मुख्य अतिथि राज्यसभा सांसद डॉक्टर महुआ मांझी, विशिष्ट अतिथि रांची नगर निगम के पूर्व उप महापौर संजय विजयवर्गीय, राज्यसभा सांसद प्रतिनिधि जो है सोमवती मांझी, भारतेंदु कुमार थे। महाआरती के बाद बोल बम के जय घोष से पूरा पहाड़ी परिसर गुंजयमान हो गया। आपको बता दें कि सावन की पहली सोमवारी को रांची के पहाड़ी मंदिर के मुख्य द्वार पर धार्मिक और सामाजिक संगठनों द्वारा पिछले साल की तरह इस साल भी पहाड़ी बाबा की भव्य महाआरती की गई थी।
सात समंदर पार जापान में कांवड़ यात्रा, कई देशों के कांवड़ियों ने किया जलाभिषेक, सुल्तानगंज से मंगवाया गंगा जल। भारत से बाहर पहली बार सात समंदर पार सावन में भगवान भोलेनाथ को जल चढ़ाने के लिए जापान की राजधानी टोक्यो में कांवड़ यात्रा निकाली गई। इसका आयोजन Bihar Jharkhand association of Japan द्वारा किया जा रहा है। इसमें भारत, बांग्लादेश, नेपाल, म्यांमार और श्रीलंका के हिंदू शिरकत कर रहे हैं। उगते सूरज की भूमि पर आस्था और भक्ति का एक जीवंत उत्सव स्थानीय लोगों को देखने को मिल रहा है। जापान में बिहार झारखंड एसोसिएशन और बिहार फाउंडेशन के प्रमुख आनंद विजय सिंह सहित कांवड़ यात्रा की शुरुआत बतौर मुख्य अतिथि जापान में भारत के राजदूत सीपी जॉर्ज ने किया। आठ सूत्री मांगों को लेकर रांची नगर आयुक्त से मिले निगम कर्मी के प्रतिनिधिमंडल। रांची नगर निगम के कर्मचारियों के आठ सूत्री मांगों को लेकर एक प्रतिनिधिमंडल रांची नगर आयुक्त से मिलकर उन्हें ज्ञापन सौंपा। इस दौरान अपनी जायज मांगों को जल्द से जल्द लागू करने का आग्रह किया गया। इस पर नगर आयुक्त ने आश्वासन देते हुए कहा है कि आप लोगों की सभी मांगे न्याय संगत हैं, इसे सख्ती से लागू करने का निर्देश जारी किया है। कहा है कि सभी जो है कर्मियों के बैंकों के माध्यम से वेतन भुगतान, बसों में भाड़ा चार्ट, महिला बस में महिला कंडक्टर एवं कोई भी नोडल एजेंसी टेंडर लेगी तो वो सभी पुराने कर्मचारियों की सेवा जारी रखेगी। प्रतिनिधिमंडल में सीपीआई के अजय सिंह, झामुमो के महानगर के पूर्व प्रवक्ता जीत गुप्ता, यूनियन के नेता इम्तियाज अहमद खान, नीरज सिंह, सिमरन मिंज शामिल थी। पलामू के साहित्य समाज चौक के पास जुआ खेलते नाबालिग पकड़ाया। पलामू के परमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर के साहित्य समाज चौक से पुलिस लाइन जाने वाली रोड में निगम द्वारा निर्मित बड़ा नाली के पास पिछले एक माह से कुछ नाबालिग मंचले शाम को जुआ खेलते हुए पाए जाते हैं। सोमवार की शाम स्थानीय लोगों की शिकायत पर पुलिस ने टीओपी एक के प्रभारी रेवा शंकर राणा के नेतृत्व में जुआ खेल रहे नाबालिग को पकड़ा। बाद में उन्हें चेतावनी देकर छोड़ दिया गया। टीओपी प्रभारी ने बताया कि यह इनकी पहली गलती थी और उम्र भी काफी कम होने के कारण चेतावनी देकर छोड़ दिया गया है। कोडरमा में हत्या मामले के छह दोषियों को उम्र कैद, कार्बाइन रखने के दोषी को पांच साल की सजा। नाटकीय तरीके से फैयाज अंसारी नामक व्यक्ति का अपहरण कर बिहार के अररिया ले जाकर हत्या कर साक्ष्य छुपाने के उद्देश्य से शव को जंगल में फेंकने के मामले की सुनवाई करते हुए कोडरमा अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश तृतीय तरुण कुमार की अदालत ने सोमवार को छह दोषियों को उम्र कैद की सजा सुनाई। साथ ही दोषी आनंद पासवान, अब्दुल हबीब मियां, मकसूद आलम, शिवनंदन कुमार, नेहरू पासवान और मोहम्मद इम्तियाज पर पचास हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया है। जुर्माने की राशि नहीं देने पर दो साल की अतिरिक्त सश्रम कारावास की सजा भुगतनी होगी। हजारीबाग के इचाक में ट्रक ने पिकअप वैन को मारी टक्कर, दर्जनों कांवरिया घायल। देवघर के बाबा धाम से जल चढ़ाकर लौट रहे इचाक प्रखंड अंतर्गत परासी गांव के दर्जनों कांवरिया सड़क दुर्घटना में घायल हो गए। सभी का इलाज बरही एवं हजारीबाग सदर अस्पताल में हो रहा है। घायलों में कांवरिया बबन राम की स्थिति नाजुक है, जबकि लोकन प्रजापति और बड़ू समेत अन्य लोग गंभीर रूप से घायल हैं। परासी से लगभग 18 लोग बोल बम गए थे। वापस लौटने के क्रम में बरकट्ठा जीटी रोड में घटना घटी। बताया जा रहा है कि जो है कांवरिया की सवारी गाड़ी में एलपी ट्रक ने टक्कर मार दी, जिससे सवारी गाड़ी में बैठे कांवरिये घायल हो गए। गुमला में भंवरों के हमले से 50 लोग घायल, 30 की हालत गंभीर। झारखंड के गुमला जिला स्थित कामडारा प्रखंड में भंवरों के हमलों से 50 से अधिक लोग घायल हो गए। इनमें से 30 की स्थिति गंभीर बनी हुई है। जानकारी के अनुसार ये सभी लोग शव दफनाने के लिए कब्रिस्तान की ओर जा रहे थे। इसी दौरान भंवरों ने उन पर हमला कर दिया, जिसके बाद लोग शव को वहीं छोड़कर मौके पर से भागने लगे। वहीं कुछ लोग चेहरे पर कपड़ा लपेट कर वहीं नीचे बैठ गए। कार्तिक उरांव कॉलेज के छात्रों का विरोध प्रदर्शन, रांची यूनिवर्सिटी के कुलपति को एक घंटे रोके रखा। गुमला के कार्तिक उरांव कॉलेज कैंपस में बने बहुउद्देशीय भवन के उद्घाटन कार्यक्रम में पहुंचे रांची यूनिवर्सिटी के कुलपति डॉक्टर अजीत कुमार सिन्हा को छात्रों के विरोध का सामना करना पड़ा। इस दौरान छात्रों द्वारा नए भवन के समीप करीब एक घंटा तक कुलपति और रजिस्ट्रार को जो है एससी मेहता, सीसीडीसी पी के झा को रोक कर रखा गया। छात्रों ने नारेबाजी की, भवन का उद्घाटन करने से एक घंटे तक रोक रखा। भवन के प्रवेश द्वार के पास छात्र बैठ गए। छात्रों ने कॉलेज की समस्या एवं जो है बहुउद्देशीय भवन में अनियमितता किए जाने का आरोप लगाते हुए शिकायत किया। आठ लेन सड़क का नामकरण खतियानी मार्ग करने की मांग। झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा ने मुख्यमंत्री से शहर में बने आठ लेन सड़क का नाम 1932 खतियानी मार्ग करने की मांग की है। संघर्ष मोर्चा के जगत महतो ने आवेदन में कहा है कि झारखंड की धरती शहीद बिरसा मुंडा उलगुलान की धरती है। बिरसा मुंडा का भी सम्मान है। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी का भी झारखंड बनाने में योगदान रहा है, जिसे भुलाया नहीं जा सकता है। कहा है कि सरायढेला गोल्ड बिल्डिंग से लेकर काको मोड़ तक आठ लेन सड़क के निर्माण में कई रैतीधारियों का भी जमीन गया है, इसलिए इस आठ लेन सड़क का नामकरण 1932 खतियान मार्ग की जाए और खतियानधारी लोगों व गांव को सम्मान दिया जाए। इससे संबंधित जो है प्रतिलिपि नगर निगम को भी सौंपी गई है। छात्र छात्राओं की समस्या का निदान जल्द करे विश्वविद्यालय प्रशासन। आजसू डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय के कुलसचिव नमिता सिंह एवं छात्र संकाय अध्यक्ष डॉक्टर मोहम्मद अब्बास से मिलकर आजसू के सदस्यों ने पांच सूत्री मांग पत्र सौंपा। इस दौरान अखिल झारखंड छात्र संघ आजसू के सदस्य विश्वविद्यालय प्रभारी अभिषेक झा भी मौजूद रहे। मौके पर विश्वविद्यालय प्रभारी अभिषेक झा ने कहा कि अखिल झारखंड छात्र संघ आजसू छात्र हित में आपसे निवेदन करती है कि उपरोक्त सभी मांगों को संवेदनशीलता के साथ पहल करें, जल्द से जल्द पूरी की जाए, अन्यथा आजसू छात्र हित विश्वविद्यालय प्रशासन के खिलाफ चरणबद्ध आंदोलन करने को बाध्य होगी।